Hey guys, good morning. आज दूध पकाने में लेट हो गई तो मुझे ऐसा लग रहा है कि दूध शायद फट गया है। ऐसा ये ये ऐसा ये फटा फटा सा लग रहा है। ये ये देखिए, ऐसा लग रहा है कि दूध फट गया। गर्मी बहुत ज़्यादा है और आज मैं लेट हो गई दूध पकाने में, तो दूध के ये हाल हो गए। दूध फटना रहता है तो आपने अभी देखा था नीचे से कैसे एक आवाज़ आ रही थी, ये एक आवाज़ आती है। तो अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ और इसको विनेगर से और थोड़ा सा विनेगर डाल करके दूध अच्छे से जिससे फट जाए, और फिर मैं इसका आज पनीर ही बना लेती हूँ। यहाँ रात को छोले भिगो दिए थे, इसमें आधा चम्मच मीठा सोडा डाल दिया था जिससे छोले बहुत अच्छे गले टाइप के बनते हैं। तो छोले गले बने तो अच्छा रहता है, नुकसान नहीं करता है। छोले को एक बार अच्छे पानी से धो करके फिर कुकर में डाला है। अब इसमें पानी डालते हैं। मैं विनेगर और पानी मिला रही हूँ और इससे ही हम दूध को फाड़ेंगे। पानी और विनेगर मिक्स किया, उसको मिलाते जाएंगे और हिलाते जाएंगे इसको। लेकिन आज बहुत बड़ा नुकसान हो गया है यार, ये देखो ये ये दूध फट गया। सोच रही हूँ कि रसगुल्ला ही बना लेती हूँ आज, छेने का रसगुल्ला। अब इस कपड़े में दोनों गंजी का दूध डाल देते हैं। अब इसमें पानी डाल करके इसको जल्दी से ठंडा कर लेते हैं। अगर मैं छेने का रसगुल्ला इससे बनाऊंगी तो इसके लिए मुझे नरम पनीर चाहिए, तो ऐसे डुबो डुबो के ठंडा कर लेंगे। ऐसी एक प्लेट ले ली है मैंने और इसमें इसको इसमें कोई वजन रख देंगे और एक प्लेट ऐसे रख करके पानी से भरी हुई गुंड रख देती हूँ। तो जितना भी पानी होगा सब पानी इसका निकल जाएगा। Hey guys, good morning. अब गुड मॉर्निंग तो नहीं कह सकते हैं, साढ़े बारह बज चुके हैं और अभी मैं जस्ट नहा कर आई हूँ। सोचा कि जब तक कुकर में छोले बॉयल हो रहे हैं फटाफट नहा कर आ जाती हूँ। और देखिए ये पनीर जो कि अभी दबा के गई थी, कितना पानी कितना पानी ये निकल रहा है, बहुत सारा पानी निकला है। मैंने पहले कभी रसगुल्ला तो नहीं बनाया, लेकिन एक दिन मैंने रस मलाई बनाई थी, बहुत अच्छी बनी थी, बट फर्स्ट टाइम था इसलिए मैंने वीडियो शूट नहीं किया था। मुझे लगा पता नहीं मैं अच्छा बना पाऊंगी या नहीं, लेकिन बहुत अच्छी बनी थी। मैं उसकी भी रेसिपी किसी दिन शेयर कर दूंगी। वैसे चाहती तो आज भी बना लेती, लेकिन दूध नहीं है ना, दो लीटर दूध था वो फट गया। मैं तो सोच रही हूँ कि छेने का रसगुल्ला बनाऊँ, लेकिन वो भी फर्स्ट टाइम मैं बना रही हूँ, अब पता नहीं कैसा बनेगा, तो ट्राई करती हूँ कैसा बनता है। अभी मुझे छोले भी बनाने हैं।
अब मैं यहाँ छोले का मसाला तैयार कर रही हूँ। एक मिक्सी ग्राइंडर में हरी मिर्च, लहसुन और अदरक काट करके डाल रही हूँ। अब इसमें प्याज डाल करके मसाला को पीस लेंगे, हमारा मसाला रेडी हो जाएगा।
हरी मिर्च को बीच से काट लिया है, जिसमें मुझे छोले की सब्ज़ी बनाना है। उसी कुकर में मैंने तेल डाला था, उसी में मैं हरी मिर्च फ्राई करके निकाल लूँगी। हरी मिर्च जब फ्राई हो जाएगी तो उसको बाहर निकाल लेंगे और ये फ्राई मिर्च छोले के साथ बहुत अच्छी लगती है। अब उसी कुकर में मैं पिसा हुआ मसाला डाल रही हूँ, इसको अच्छे से भून लेंगे। जब इसमें तेल दिखने लगेगा तब सूखा मसाला डालेंगे। सूखे मसाले में मैं डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और आधा चम्मच के करीब गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं एवरेस्ट का छोला मसाला डाल रही हूँ, दो चम्मच के करीब, इसको भी ऐड कर लेंगे। दो छोटे टमाटर की प्यूरी तैयार की है, उसको भी ऐड कर दूँगी। अब इसमें दो चम्मच नमक ऐड कर दूँगी, इसको भी मिक्स कर लेंगे। मसाले को अच्छे से भून लेंगे। जब मसाले में से तेल दिखने लगे तब उसमें उबले हुए छोले डालेंगे।
ये मैं उबले हुए छोले आपको दिखाना चाह रही हूँ कि ये ऊपर से बिल्कुल सैगे दिख रहे हैं लेकिन अंदर बिल्कुल पक गए हैं। तो ये ऐड किया मैंने और इसको मिक्स करके इसमें पानी डाल दिया। अब पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर अगर हमें पानी की और ज़रूरत होगी तो और पानी डाल लेंगे। जितना आपको लिक्विड ही बनाना है उतना आप रखिए पानी। तो मैं इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड कर रही हूँ। आप कुकर को बंद कर देंगे। पहले तेज़ आंच में कुकर चढ़ा कर रखेंगे, फिर उसके बाद धीमी आंच करके थोड़ा देर उसको पकने देंगे चार पाँच मिनट के लिए।
पनीर निकाल लेती हूँ कपड़े से। अब इसको अच्छे से मसल लेंगे नरम होने तक। ऐसे हथेली की हेल्प से इसको अच्छा खूब मसल लेंगे जब तक ये नरम नहीं हो जाता।
मैंने इसको लगभग बीस पच्चीस मिनट कंटिन्यू मला है तो मेरी हथेली तक में दर्द हो गया। ये सबसे बड़ा टास्क है रसगुल्ले बनाने का। तो छेने को बहुत ज़्यादा नरम करने की ज़रूरत रहती है, इसलिए टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है। ये हमारा छेना नरम हो गया, इसको इकट्ठा कर लेंगे और फिर रसगुल्ले को छोटी छोटी गोली के शेप में बना लेंगे। सारे छेने से हम ऐसे रसगुल्ले तैयार कर लेंगे। ये हमारे सारे रसगुल्ले तैयार हो गए हैं। अब मैं एक कढ़ाई में तीन कप के करीब शक्कर डाल रही हूँ और उसमें छः कप पानी डालूँगी। मतलब इसका डबल रेशियो रहेगा, तीन कप शक्कर तो छः कप पानी। इसको डाल करके गैस ऑन कर दूँगी। अब इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे जब तक ये शक्कर घुल नहीं जाती, नहीं तो शक्कर नीचे से चिपक जाएगी। ये शक्कर बस घुल ही गई है। छोले भी रेडी हो गए हैं। मैंने कुकर खोल के देखा, बहुत अच्छे छोले बने हैं और ये पक भी गए हैं बहुत अच्छे से। और ये मैंने एक बाउल में निकाल करके आपके लिए रखा है छोले। चाशनी बस उबलने लगी है। जब थोड़ा और उबलने लगेगी इसमें तभी हम डालेंगे छेने के रसगुल्ले। ये हमने छेने के रसगुल्ले डाल दिए हैं, थोड़ा रुक रुक के डाल रही हूँ। इस तरह मैं सारे रसगुल्ले डाल दूँगी और इसको मैं एक परात से ढाक दिया है। इसको कम से कम पाँच मिनट पकने देते हैं, लेकिन मेरे छेने के रसगुल्ले थोड़े फूट से गए हैं। अब पता नहीं क्या रीज़न है जो फूट गए हैं। कुछ फूट गए हैं, कुछ अच्छे बने हैं। इनको मैंने बीस मिनट के लिए पकने दिया है।
कुछ रसगुल्ले फूट गए हैं, लेकिन कुछ अच्छे भी बने हैं। अब पता नहीं उसमें क्या प्रॉब्लम ऐसी हो गई है कि फूट गए हैं कुछ रसगुल्ले। फर्स्ट टाइम बना रही हूँ, कभी मैंने नहीं बनाया था, फर्स्ट टाइम बनाया और आप लोग के साथ ये वीडियो मैंने शेयर कर दिया। तो देखने में तो बहुत अच्छे लग रहे हैं जो बने हैं और बहुत ज़्यादा स्पंजी हैं। वो कढ़ाई से निकाल दिया, अभी हल्के गर्म है। अब इसको मैं फ्रिज में रख देती हूँ, फिर मैं दिखाती हूँ आपको बाद में।
मैंने छेने के रसगुल्ला फ्रिज से निकाल करके आपको दिखाने के लिए लाई हूँ। एक मैं काट भी रही हूँ। चाशनी पूरा अंदर तक सोख लिया है और जाल बहुत अच्छा बना है अंदर, ये देखिए, और खाने में भी बहुत टेस्टी है।
गुड इवनिंग, शाम के छः बज चुके हैं और मैंने पीछे यहाँ थोड़ा सा चावल चढ़ाए। आज छोले बनाए थे तो बच्चों ने बोला कि चावल खाना है, तो बस वही बना रही थी। किचन में आई तो सोचा कि आप लोगों से बात कर लूँ। तो आपने देखा कि रसगुल्ले थोड़े से ख़राब हो गए हैं, कुछ फट गए हैं और कुछ तो बहुत अच्छे बने हैं। मैं दोपहर को लेटी हुई थी तो वही मैं बहुत देर तक यही दिमाग में चल रहा था कि ऐसा क्यों हो गया है, क्यों रसगुल्ले टूट गए हैं। तो काफ़ी देर तक मैं सोचती रही, दोपहर को नींद भी नहीं आ रही थी। अगर दूध खराब होने वाला है तो अगर नीचे से बहुत तेज से से ऊपर दूध उठे मतलब कि दूध खराब हो जाएगा। तभी मेरे को समझ में आ गया कि दूध फटने वाला है। तो मैंने सोचा क्यों ना इससे कुछ बना लिया जाए। तो तुरंत उस टाइम दिमाग में आया कि छेना ही बना लेती, छेने का रसगुल्ला ही बना लेती हूँ। लेकिन छेने का रसगुल्ले से अच्छा मुझे पनीर बनाना चाहिए था, बाद में समझ में आया, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि छेने के रसगुल्ला के लिए फ्रेश दूध चाहिए था, उसको फिर अपन फाड़ते उसके बाद फिर बनाते तो वो एक चिकनापन रहता है छेने में, लेकिन इस छेने में उतना चिकनापन नहीं था और एक हो सकता है उस वजह से भी रसगुल्ले हमारे टूट गए हैं। तो यही मैं कहना चाह रही हूँ कि ऐसे जो अगर दूध आपका ख़राब होने वाला है तो उस दूध से तो आप छेने का रसगुल्ला मत बनाइए बिल्कुल भी, मेरे जैसे गलती मत करिए। तो दूध अच्छा फ्रेश लीजिए, फिर दूध को फाड़िए, फिर उससे छेने का रसगुल्ला बनाइए। नेक्स्ट टाइम मैं यही करूँगी और उसकी रेसिपी भी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो मैं चाहती तो ये वीडियो नहीं अपलोड करती, लेकिन मुझे लगा कि मैंने जो गलती की है उस गलती से आप लोग को भी पता चले। हो सकता है कुछ लोग ऐसा सोचते हो कि अब दूध खराब हो रहा तो चलो कुछ यूज़ कर ले, जैसे कि मैंने किया, लेकिन इससे अच्छा पनीर बना लेना था, वो ज़्यादा सही था। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Okay, bye bye.